हेलो फ्रेंड्स, ये वीडियो उन बच्चों के लिए है जिनका CTET का एग्ज़ाम है। सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा, अगर आप पेपर के ऑनलाइन होने से परेशान हैं तो परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। पेपर ऑनलाइन होने से आपका पेपर सरल आएगा। और अगर ये आपका पहला ऑनलाइन एग्ज़ाम है तो भी परेशान होने या डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं आपको बताता हूँ कि वहाँ पे क्या होगा, आपको क्या-क्या लेके जाना है और किन-किन चीज़ों पे फोकस करना है। सबसे पहले तो आपको अपना एडमिट कार्ड लेके जाना है, ठीक है। साथ ही उसके एक डिक्लेरेशन फॉर्म दिया होगा, उसको भी फिल करना है। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ऐसा डिक्लेरेशन फॉर्म होगा, इसका भी आपको प्रिंट लेके जाना है। और इसे फिल कैसे करेंगे, तो ऊपर इसमें जो चार ऑप्शन दिए गए हैं, इन चारों को आपको फिल कर लेना है। उसके बाद उसमें नीचे कैंडिडेट नेम लिखना है, रोल नंबर जो आपका है वो लिखना है, डेट ऑफ एग्ज़ाम लिखना है, ठीक है, और एग्ज़ाम सेंटर जहाँ भी आपका गया है वो लिख देना है, उसका एड्रेस वगैरह, और नीचे अपने साइन कर देना है। तो एक तो एडमिट कार्ड और दूसरा ये फॉर्म साथ लेके जाना है। तीसरा एक आईडी कार्ड लेके जाना है। आईडी कार्ड में Aadhaar card, PAN card, driving licence, voter ID, passport, कुछ भी हो, पाँचों में से कोई भी चलेगा, ठीक है। इसके बाद आपको एक पेन लेके जाना है, आप ब्लू या ब्लैक कुछ भी ले जा सकते हैं, अगर हो सके तो ब्लैक लेके जाइए आप। वैसे ओ एम आर वाला एक अलग ही पेन आता है, आप किसी भी शॉप पे जाएंगे तो उससे पूछ सकते हैं कि भाई ओ एम आर वाला पेन दे दीजिए, तो वो आपको खुद ही दे देगा, ठीक है। आपको मास्क पहन कर जाना है और हैंड ग्लव्स लेके जाने हैं। आप वहाँ पहनते हैं या नहीं ये इतना कोई नहीं देखता है, पर हैंड ग्लव्स आपको लेके जाने पड़ेंगे, ठीक है। ये 10 से 15 रुपये में आपको मिल जाएंगे किसी भी मेडिकल शॉप पे। और पानी के लिए आप ट्रांसपेरेंट बोतल भी ले जा सकते हैं। तो इतनी चीज़ें आपको लेके जानी है वहाँ पर। और जिन टीचर्स की वहाँ पे ड्यूटी लगेगी वो आपको सब चीज़ें समझाएंगे, पूरी प्रोसेस आपको बताएंगे कि आपको कैसे फिल करना है, कैसे ऑप्शन चूज़ करने हैं, कैसे स्किप करना है, कैसे आगे बढ़ना है, कैसे बैक आना है। तो ये हर चीज़ वो आपको बताएंगे जो भी टीचर्स वहाँ पे जिनकी ड्यूटी लगेगी। तो आपको अगर कुछ भी प्रॉब्लम होती है तो आप उनसे कांटेक्ट करिएगा। तो आपको जैसी स्क्रीन दिख रही है इस टाइम, आपको कुछ इस तरह की स्क्रीन वहाँ पे आपको देखने को मिलेगी जब आपका टेस्ट स्टार्ट होगा। तो इसमें आपको सबसे पहले यूज़र नेम मिलेगा, जिसमें या तो आपका नाम लिखा होगा या आपका रजिस्ट्रेशन नंबर या रोल नंबर पड़ा होगा। पासवर्ड में या तो वो पासवर्ड खुद बताएंगे या आपकी डेट ऑफ बर्थ ही आपका पासवर्ड होगा। फिर आपको लॉगिन करने को कहेंगे। फिर आपको कुछ इस तरह का पेज दिखेगा जिसमें सारे इंस्ट्रक्शंस वगैरह दिए गए होंगे। और इसमें जैसे कि आपको दिख रहा है कि नंबर एक पे एक बॉक्स बना हुआ है, वो इसमें वाइट कलर का कलर है। इसका मतलब है कि आपने क्वेश्चन को विजिट ही नहीं किया अभी तक, उस क्वेश्चन पे आप पहुंचे नहीं हैं, आपने विजिट नहीं किया, तो आपको ऐसा बॉक्स दिखेगा। अगर आपने विजिट किया है और आंसर नहीं किया है तो आपको रेड कलर का बॉक्स दिखेगा। और अगर आपने आंसर किया है तो आपको ग्रीन कलर का बॉक्स दिखेगा। और लास्ट बॉक्स में ऐसे क्वेश्चंस आते हैं जो हमें उस समय नहीं आ रहे होते, लेकिन हम सोचते हैं अगर थोड़ा हम दिमाग लगाएंगे, थोड़ा देर ध्यान देंगे तो शायद वो क्वेश्चंस हो सकते हैं। तो हम इन क्वेश्चंस को मार्क कर लेते हैं। जब हमने मार्क करते हैं तो ये पर्पल कलर में कुछ ऐसा बॉक्स आ जाता है।
उसके बाद जैसे आपके पास कोई क्वेश्चन आता है तो आपको चार ऑप्शन मिलते हैं, ठीक है। आप क्या करेंगे, माउस की सहायता से पहले तो उस ऑप्शन को क्लिक करेंगे, उसका नीचे जो ग्रीन कलर में आपको दिख रहा है सेव एंड नेक्स्ट, आपको उस पर क्लिक करना है। अगर आप ये नहीं करते हैं तो आपका वो क्वेश्चन क्लियर माना जाएगा और आपको एक भी मार्क्स नहीं मिलेगा। इसलिए ऑप्शन चूज़ करने के बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट ज़रूर करना है, ठीक है। और क्लियर वाले में तो ये है कि आपने बिल्कुल छोड़ दिया है इस क्वेश्चन को, टिक नहीं किया है। और save and mark for review के लिए ये है कि आप उसे सेव कर देते हैं किसी भी ऑप्शन को, अगर आप बाद में उसे चेक करना चाहते हैं या उसे दूसरा चेंज करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। और mark for review and next में ये है कि अगर वही जो मैंने आपको बताया था फोर्थ पर्पल वाले बॉक्स में कि कुछ क्वेश्चन ऐसे रहते हैं जो उस समय नहीं आ रहे होते हैं लेकिन आपको लगता है कि आप कर सकते हैं, तो ये फोर्थ ऑप्शन आप चूज कर सकते हैं, mark for review and next. तो ये कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी थी जो CTET से पहले आपको जाननी चाहिए थी। अगर आपको लगता है कि कोई प्रॉब्लम आपको हो सकती है या आपका कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं। और अगर आप साइकोलॉजी के लिए परेशान हैं तो साइकोलॉजी की सारी वीडियोस आपको टाइम से मिलेंगी। अब धीरे धीरे आपको साइकोलॉजी का जो भी रहेगा या शिक्षण अधिगम का रहेगा, डी एल एड से रिलेटेड या टेट से रिलेटेड, सारे वीडियोस आपको धीरे धीरे मिलने लगेंगे।
और हमारे इस चैनल को इतना प्यार देने के लिए दिल से थैंक यू.